बिग बॉस 18 का हिस्सा क्यों नहीं बनी है निया शर्मा फाइनली उन्होंने बता दिया है आखिरकार क्या था रीजन उनका नाम इतना जादा हाइप में आया और अच्छानक से उन्होंने शो में आने से मना कर दिया ऐसा क्या हुआ था चलिए इस वीडियो को एंड तक देख कि वो शो का हिस्सान नहीं बनेंगी अब इस पूरी कॉंट्रिवर्सी पर खुद निया शर्मा ने बता दिया है कि आखिरकार वो क्या रीजन था जो एंड मुमेंट पर उन्हें अपना डिसिजिन वापस लेना पड़ा खत्रों के खिलारी 14 के ग्रांट फिनाले के दौरान बिग बॉस 18 की पहली कंटिसन के तौर पर कंफर्म होनी के बाद आक्ट्रिस निया शर्मा ने काफी सुर्ख्या बटोर ली थी उन्होंने 6 अक्टूबर को ये अनौंस कर दिया था कि अब वो शो का हिस्सा नहीं बनेंगी जैसे ही शो का प्रीमेर आने वाला था उसके क्या था दरसल उन्होंने एक इंट्रिव्यू दिया जिसमें उन्होंने ये खुलासा कर दिया कि वो पहली बार विग बॉस 18 में शामिल होने वाले थी लेकिन प्लानिंग में अच्वानक से चेंजिस हो गए जिस कारण से उन्हें बाहर होना पड़ा उन्होंने बताया कि य जीब सी सचुवेशन में आ गई क्योंकि उनके पार्टसिपेशन को लेकर पहले ही काफी इतना हाइप हो चुका था अचानक से हुए इस चेंजस से उन्हें काफी शिकायत भी थी लेकिन उन्होंने कहा कि ये सारी चीज़ें बस क्रियेट करने के लिए की गई थी और मुझ की स्ट्राटेजी को सपोर्ट भी करती हैं उन्होंने कहा कि अगर वो मेरा नाम लेकर कुछ कर रहे थे तो वो पूरी तरह से ठीक है मेरे पास उनके साथ दो शोज हैं और मैं उनकी प्लानिंग के रिस्पेक्ट करती हूं दिल्चस बात तो यह ही कि निया ने कहा कि उनके अ फिर उन्होंने मजा के अंदाज में कहा कि मेरे घर में एंट्री करने को लेकर हाइप बहुत बड़ा था मैंने इसे खुब इंजॉइ भी किया है वल निया शर्मा के घर में ना आने से उनके फैंस तो डिसपॉइंट हुए ही थे लेकिन मेकर्स ने उनको घर में लाने की स् ठी फिल हाल तो वो बिग बॉस के घर में नहीं जा रही है लेकिन इस बार के बिग बॉस को देखकर आपको क्या लगता है कि शो कैसा चल रहा है और क्या आपको मज़ा आ रहा है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और अगर आप बिक बोस से जोड़ी हुई कोई भ अबस्क्राइब करना मतुलेगा